सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों। आओ सीखे Hindi की कक्षा में हमारा आज का विषय है त वर्ग। त वर्ग। तो बच्चों, आप त वर्ग को लिखना सीख चुके हो, लेकिन आज हम इसका फिर से अभ्यास करेंगे। तो शुरू करें। त वर्ग का पहला व्यंजन है व्यंजन त। व्यंजन त। पेंसिल को बिंदु पर रखा, एक सीधी रेखा लगाई। अब यहाँ से एक शिरोरेखा बनाते हुए इसको गोलाई में नीचे की तरफ घुमा दिया इस प्रकार से, और ऊपर एक शिरोरेखा बना दी। ये है व्यंजन त। त वर्ग का दूसरा व्यंजन है व्यंजन थ। पेंसिल को बिंदु पर रखा, एक आधा गोला बनाया। अब नोक बनाते हुए इसको गोलाई में ऊपर की तरफ ले गए इस प्रकार से, सीधी रेखा बनाई। अब यहाँ से इसको अंदर की तरफ गोल करके मोड़ दिया और सीधी रेखा पर एक शिरोरेखा बनाई, व्यंजन थ। त वर्ग का अगला व्यंजन है व्यंजन the. Pencil को बिंदु पर रखा, एक छोटी सीधी रेखा लगाई, व्यंजन ट बनाया। अब इस व्यंजन ट को यहाँ से नीचे की तरफ मोड़ दिया और ऊपर शिरोरेखा। ये है व्यंजन the, व्यंजन the. त वर्ग का अगला व्यंजन है व्यंजन ध। एक आधा गोला, एक और आधा गोला, गोल घुमाते हुए ऊपर ले गए, एक सीधी रेखा लगाई। अब यहाँ से इसको अंदर की तरफ घुमा के बंद कर दिया और सीधी रेखा पर एक शिरोरेखा लगाई। ये है व्यंजन ध, व्यंजन ध। त वर्ग का अगला व्यंजन है व्यंजन न। पेंसिल को बिंदु पर रखा, एक सीधी रेखा लगाई, अब एक शिरोरेखा लगाई, अब यहाँ से एक तिरछी रेखा लगाई और एक छोटी सीधी रेखा लगाई और ऊपर एक शिरोरेखा बनाई इस प्रकार से। ये है व्यंजन न, व्यंजन न। मेरे प्यारे बच्चों, जब आप त वर्ग बनाते हो तो आप ये गलतियां करते हो, इन्हें ध्यान से देखिए। जब आप व्यंजन त बनाते हो तो इसको गोलाई में नीचे की तरफ ना ले जाके आप सीधा बना देते हो, जो कि गलत है। फिर जब आप व्यंजन थ बनाते हो तो आप इस प्रकार से बनाते हो कि आप इस प्रकार से आधा गोला बनाया और इसको नीचे वाली रेखा तक मिला देते हो, और जो शिरोरेखा बनाते हो वो भी पूरे थ पर बना देते हो, जो कि गलत है, जिससे कि आपका व्यंजन थ गलत हो जाता है। पेंसिल को बिंदु पर रखा और इस प्रकार से आपने ट टमाटर बनाया और नीचे वाली रेखा तक मिला दिया, जो कि गलत है। आपको पूरी नीचे वाली रेखा तक ट टमाटर बनाना है बच्चों। इसी प्रकार से जब आप ध धनुष बनाते हो तब भी उसको नीचे वाली रेखा तक मिला देते हो और शिरोरेखा भी पूरे ध धनुष पे बना देते हो, जो कि गलत है मेरे बच्चों। इसी प्रकार जब आप व्यंजन न बनाते हो ना मेरे प्यारे बच्चों, तो आप इसको तिरछी रेखा ना बनाकर गोलाई में ऐसे मोड़ देते हो, जिससे कि आपका व्यंजन न भी गलत हो जाता है।
तो मेरे प्यारे बच्चों, जब आप त वर्ग बनाओगे तो इन सब बातों का विशेष ध्यान रखना है, जिससे कि आपके त वर्ग के सभी व्यंजन एकदम सुंदर सुंदर बनेंगे। तो देखा बच्चों, आपने हमें कौन कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जो त वर्ग करते समय नहीं करनी है। अगर आप ये गलतियाँ नहीं दोहराओगे तो आपके त वर्ग के सभी व्यंजन बहुत ही सुंदर लिखे जाएँगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, अब आपकी बारी है बहुत सुंदर सुंदर त वर्ग हमें लिखकर दिखाने की। त, थ, द, ध, न, ये है हमारा त वर्ग। तो लिखकर दिखाओगे ना मेरे प्यारे बच्चों, सुंदर सुंदर त वर्ग। धन्यवाद मेरे प्यारे बच्चों।